नमस्कार दोस्तों, आज की फिर एक नई शानदार वीडियो में हम लेकर आए हुए हैं इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर रिसेंटली लॉन्च 60 हॉर्स पावर के एक खतरनाक दमदार ट्रैक्टर का फुल रिव्यू वीडियो। इस ट्रैक्टर का इंजन 60 हॉर्स पावर के श्रेणी में सबसे ज़्यादा 227 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जनरेट करके देता है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जिस कंपनी के इंजन को लगाया है, किसानों के दिलों का भरोसा और किसानों के दिलों पे राज करने वाले ट्रैक्टर का इंजन लगाया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इस ट्रैक्टर का फुल रिव्यू करेंगे, उससे पहले एक प्यारा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बात करते हैं दोस्तों इस ट्रैक्टर में, इस श्रेणी में इसको खास बनाने वाले शानदार फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं आपको इस ट्रैक्टर के पीछे की तरफ लेके ही चलता हूं दोस्तों, क्योंकि कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर पिछले हिस्से भी में जो फीचर्स दिए हुए हैं, ऐसे ऐसे चुनिंदा फीचर्स कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर डाल के दिए हुए हैं जो कि 75 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर भी में देखने के लिए नहीं मिलते। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस कंपनी ने जो है यहाँ पर आप देखिए जिसमें डबल डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब लगाए हुए हैं, कितनी प्रॉपर तरीके से फिटिंग एंड फिनिश के साथ में लगाए हुए हैं। हर एक पट्टी का भी जो यहाँ पर कंपनी ने ध्यान रखा है, हैवी ड्यूटी मजबूत मोटी क्वालिटी की जो है यहाँ पर पट्टी लगा के दी हुई है। Heavy duty company fitted double distributor valve company ने ट्रैक्टर में ऑफर किए हुए हैं, जिससे आप एमबी प्लाऊ, रिवर्सिबल प्लाऊ जैसे बड़े-बड़े संयंत्रों को बड़ी आसानी के साथ ऑपरेट कर पाएंगे। साथ ही साथ बात करें दोस्तों इसमें टॉपलिंग के अंदर कंपनी ने कितने पॉइंट दिए हैं, तो यहाँ पर जो है कंपनी ने 3 पॉइंट इसके अंदर डाल के दिए हुए हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। साथ ही एक और खास चीज मैं आपको बता दूं दोस्तों इस ट्रैक्टर के बारे में, तो यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में रियर एक्सल कंपनी ने दिया हुआ है, ये देखिए, दूसरी कंपनियों में सिर्फ आपको प्रोविजनल पॉइंटिंग देखने के लिए मिलती है, लेकिन यहाँ पर भैया एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको दिख रहा है, जिससे आप इस ट्रैक्टर के फेंडर की डिस्टेंसिंग को, जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ फेंडर की डिस्टेंसिंग को टायर साइज के हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। मतलब हर एक चीज की इतनी बारीकी से ध्यान कौन सी कंपनी रखती है यार, जो कि इस कंपनी ने यहाँ पर इन चीजों का ध्यान रखा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में 540 नॉर्मल और 540 ई जैसे पीटीयू के अंदर ऑप्शन दिए हुए हैं। पीटीयू के अंदर यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर के अंदर, तो उसमें कंपनी ने जो है ऑलमोस्ट आपको चौवन हॉर्स पावर की मल्टी गियर स्पीड पीडीयू दी हुई है। और भैया मल्टी गियर स्पीड पीडीयू मतलब ऐसी वैसी भी नहीं कि 8 फॉरवर्ड 2 रिवर्स डाल दिए, 12 फॉरवर्ड 12 रिवर्स फुली साइड से सिंक्रोमैक्स गियर बॉक्स के साथ में सुपर सडल वाले गियर मिलेंगे। यहाँ पर जो लिफ्टिंग कैपेसिटी कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर की हुई है 2200 केजी की। भैया कितना हैवी इंप्लीमेंट चलाना चाहते हैं आप, कंपनी ने उस हिसाब से इस ट्रैक्टर के अंदर लिफ्ट डाल के दी हुई है, जिसके अंदर आपको 2200 केजी की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार मिलेगा, दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज, रिफ्लेक्टर की पोजीशन, और पिछले हिस्से में यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको भैया गोल वाली बैक हेलोजन लाइट डाल के दी हुई, जो कि नाइट के अंदर बहुत शानदार विजिबिलिटी आपको देने वाली है। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं एकदम डिफरेंट यूनिक डिजाइन के साथ में आने वाले बैकलाइट और इंडिकेटर का कंपनी ने जो है ट्रैक्टर के अंदर कॉम्बिनेशन यूज किया हुआ है। फेंडर में साइड प्रोफाइल बहुत ही शानदार लगा के कंपनी ने इस ट्रैक्टर में दी हुई है, जिससे इस ट्रैक्टर का लुक और भी ज्यादा एनहेंस हो जाता है। पिछले टायर में डिस्क के ऊपर छत्तीस छत्तीस केजी की एडिशनल डिस्क देखने के लिए मिलती है, जिससे इस ट्रैक्टर की सराउंडिंग राउंडिंग को कम किया जाता है। साथ ही में जमीन के साथ जुड़े रखने में एक बेहतर पकड़ आपको देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपको यदि हम बात करें इस ट्रैक्टर में प्लेटफॉर्म को लेके, तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में ऑलमोस्ट पंचानवे परसेंट तक का फ्लैट प्लेटफॉर्म ऑफर किया हुआ है। आइए दोस्तों अब हम आपको जो है इस ट्रैक्टर का ऑल ओवर लुक दिखाते हैं, उसके बाद जो है हम इस ट्रैक्टर के हर एक फीचर्स की बारीकी से बात करने वाले हैं। तो ये है दोस्तों इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर रिसेंटली लॉन्च करतार की तरफ से आने वाला करतार का ग्लोब ट्रैक उनसठ छत्तीस। इस ट्रैक्टर में जो कंपनी ने कलर कॉम्बिनेशन एंड ग्राफिक्स दिए हुए हैं, बहुत ही शानदार अट्रैक्टिव डिजाइन के दिए हुए हैं। करतार की बैजिंग मिलेगी थ्री डी के अंदर। कंपनी फीटेड जो है आपको इस ट्रैक्टर में कैनोपी देखने के लिए मिल जाती है। फ्रंट में जो है आपको इस ट्रैक्टर में करतार का डेलिकेटेड लुक देखने के लिए मिलेगा, दो हेलोजन लाइट और जाली का और ग्राफिक्स का जो कॉम्बिनेशन कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर डाल के दिया हुआ है वो वाकई में काबिल तारीफ है, क्योंकि इसके जो लुक में है चार चांद लगाने का काम करता है। साइड प्रोफाइल के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पर भी जो है आपको ट्रैक्टर में स्टिकर एंड बैजिंग थ्री में भी देखने के लिए मिल जाती है, साथ में स्टिकर के साथ में। आइए पास में ले चल के बात करते हैं कि क्या-क्या चीजें जो है कंपनी ने इसके अंदर दी हुई है। यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर में ऑयल इमर्स ब्रेक देखने के लिए मिलेगा, लिफ्टोमेटिक भी जो है कंपनी ने दी हुई है। गियर तो भैया इसके अंदर इतने शानदार देखने के लिए मिलेंगे कि जिसकी आपने को जरूरत है वो सारे गियर इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे। उनसठ छत्तीस की थ्री डी में बैजिंग मिल जाएगी। साथ ही साथ साइलेंसर जो है कंपनी ने इस ट्रैक्टर में गोल वाला ऑफर किया हुआ है। फ्रंट में अब हम बात करेंगे दोस्तों इसके सबसे ज्यादा खास फीचर्स की। सबसे ज्यादा खास फीचर्स क्यों, कंपनी ने इसके अंदर जो इंजन दिया हुआ है ना, वो ऐसा वैसा इंजन नहीं दिया हुआ है। इंडिया की सबसे ग्रेड क्वालिटी की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी द्वारा आने वाला किर्लोस्कर का दमदार इंजन जो है आपको इस ट्रैक्टर में देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है चार सिलेंडर का वाटर कूल्ड इंजन लगाया हुआ है। इंजन के अंदर यदि हम बात करें तो इस ट्रैक्टर में मिलता है इकतालीस सौ साठ सीसी का चार cylinder four stroke direct injection naturally aspirated diesel engine, जो कि वाटर कूल्ड इंजन के साथ में आता है। साथ ही इस ट्रैक्टर का जो इंजन है 60 हॉर्स पावर के साथ में 227 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जनरेट करके देता है। यहाँ पर हम बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर में स्टेयरिंग को लेके, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं dual acting hydraulic balance type power steering offer की हुई है, जो कि स्टेयरिंगों के सेगमेंट में, श्रेणी में सबसे ज़्यादा शानदार और लाजवाब परफॉर्मेंस के लिए जानी जाती है। और उसके बाद भी कंपनी ने यहाँ पर स्टेयरिंग के अंदर सेपरेट जो है ऑयल बॉक्स दिया हुआ है रिजर्वायर ओवरफ्लो के साथ में, जिससे इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग में सेपरेट ऑयल जाता है, जिससे आपको लंबे समय तक जो परफॉर्मेंस है ना वो स्मूथ देखने के लिए मिलेगी। साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर की इंजन की मजबूती को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए और बरकरार बनाए रखने के लिए यहाँ पर हैवी ड्यूटी जो है पट्टा अटैच करके दे दिया है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन अन्य सभी कंपनियों के इंजन की तुलना में 80% तक और भी ज़्यादा मजबूत हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों बात करें यदि हम इस ट्रैक्टर के फ्रंट में मिलने वाले शानदार फीचर्स की, तो यहाँ पर जो है ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला ट्रक वाला एयर फिल्टर रख दिया है। मतलब इतना बड़ा एयर फिल्टर यार, कितनी बेस्ट क्वालिटी की जो है हवा रिफाइनमेंट होगी वो आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। बैटरी के अंदर बात करें तो 12 वोल्ट 100 एच की इंडिया के सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड एक्साइड कंपनी की बैटरी मिलेगी। फ्रंट में जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में सवा दो क्विंटल यानी कि 225 केजी का heavy duty company fitted front bumper भी जो है कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किया हुआ है। फ्रंट एक्सल के अंदर यदि हम बात करें तो इंडिया में ट्रांसपोर्टेशन से लेके खेती किसानी के हर तरह के कार्य में यूज की जाने वाली हैवी ड्यूटी हब रिडक्शन वाली non adjustable straight forward company fitted front axle मिलती है। और कंपनी ने जो इसके अंदर शाफ्ट यूज की हुई है, फोर व्हील ड्राइव की जो शाफ्ट है वो क्रॉस वाली नहीं, बल्कि कंपनी ने बहुत ही मजबूत heavy duty quality sorry cross वाली जो है इसमें शाफ्ट डाल के दी हुई है, जो कि ट्रांसपोर्टेशन से लेके खेती किसानी तक के हर तरह के कामकाज में बहुत ही मजबूती दिखाती हुई चली आ रही है। साथ ही अल्टरनेटर के अंदर यदि हम बात करें तो 12 वोल्ट 36 एम्पीयर का अल्टरनेटर मिलेगा। लोकास कंपनी का इंडिया का सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड है अल्टरनेटर सेगमेंट में। यहाँ पर जो हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर पंप लगाए हैं कंपनी ने, बहुत बड़े डबल डबल पंप लगाए हुए हैं, जिससे आपको स्टीयरिंग की बात करें चाहे पावर हाइड्रोलिक की बात करें, दोनों के अंदर जो परफॉर्मेंस मिलेगी ना वो अल्टीमेट मिलेगी, मतलब कुछ कहने को ही नहीं बचा है। यहाँ पर जो 12 वोल्ट 2 किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिलेगी, कंपनी ने इसकी पोजीशन यहाँ पर दी हुई है। हाइड्रोलिक के अंदर सेपरेट ऑयल फिल्टर कंपनी ने काफी बड़ा डाल के दिया हुआ है, जिससे इस ट्रैक्टर की लिफ्ट में जो ऑयल है बेस्ट क्वालिटी के फिल्ट्रेशन के साथ में जाएगा। साथ ही प्लेटफॉर्म जो है मैंने आपको जैसा बताया दोनों तरफ फुट स्टेपर कंपनी ने दिए हुए हैं, जो कि बहुत कम कंपनियों के ट्रैक्टरों में देखने के लिए मिलते हैं। टायर साइज के अंदर बात करें, एमआरएफ कंपनी का टायर मिलेगा, इंडिया का बेस्ट लीडिंग ब्रांड है एमआरएफ।
और अगला टायर जो है आपको इस ट्रैक्टर में नौ पचास बाय चौबीस का कंपनी ने डाल के दिया हुआ है। पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में सोलह नौ अट्ठाईस का टायर मिलेगा और पिछला टायर भी कंपनी ने यहाँ पर एमआरएफ कंपनी का ही डाल के दिया है। साथ ही heavy duty company fitted passenger grab handle चार जगह से सपोर्टिंग बार के साथ में आने वाला विथ कुशन के साथ में कंपनी ने ऑफर किया हुआ है। मतलब एक रुपए की भी इस ट्रैक्टर के अंदर कहीं पर भी कॉस्ट कटिंग देखने के लिए नहीं मिलती। बात करें इस ट्रैक्टर के बोनट को होल्ड करने के लिए साकअप बार की, भैया यहाँ भी देख लो डबल साकअप होल्डर बार कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर डाल के दिए हुए हैं। साथ ही साथ यहाँ पर स्विच लॉक मिलेगा, जिससे आपके एयर फिल्टर, ड्राई टाइप और ट्रैक्टर के अन्य इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स की सेफ्टी हो जाती है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंसिंग और कंपनी की हर एक चीज ऑयल टेम्परेचर को ध्यान रखने के लिए कंपनी ने हर जगह सेंसर लगाए हुए हैं। इंजन ऑयल फिल्टर की पोजीशन मिलेगी, डुअल डीजल फिल्टर जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। साइड हीट गार्ड की जो प्रोफाइल है बेस्ट क्वालिटी के मटेरियल से बनी हुई है। ये देखो बहुत शानदार हैवी ड्यूटी कंपनी ने जो है इसके अंदर फाइबर वाली क्वालिटी के हीट गार्ड लगा के दिए हुए हैं। बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन को लेके, तो इंजन के अंदर दो सौ पैंसठ दशमलव पाँच किलोवाट का और पीडीयू के अंदर तीस दशमलव पाँच किलोवाट का इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन मिलेगा। ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बाईस की नहीं बल्कि तेईस की मिलेगी। ये देखिए लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग है। और यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर में 540 नॉर्मल और ईपीडीयू का ऑप्शन मिलता है, तो स्टिकर मिलेगा। पैसेंजर ग्रैब हैंडल दोनों साइड कंपनी ने लगा के दिया हुआ है। आइए ले चलते हैं ऊपर की तरफ, बात करेंगे इस ट्रैक्टर में ऊपर की तरफ कंपनी ने क्या क्या फीचर्स जो है हम किसान भाइयों के लिए इस ट्रैक्टर में उपलब्ध कराए हुए हैं। तो सबसे पहले तो नज़र जाती है इस ट्रैक्टर के फ्यूल टैंक में, जिसमें कंपनी ने 60 लीटर की टंकी लगा के दी है। साथ ही साथ अब हम बात करें इस ट्रैक्टर में ड्राइवर के राइट तरफ, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के डीसीपीसी लीवर मिलेंगे। लिफ्टोमैटिक जो है कंपनी ने इस ट्रैक्टर में दिया हुआ है, जिससे आप सेपरेट नेट में सेट करके इस ट्रैक्टर में लिफ्ट का मजा ले सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर नंबर ऑफ गियर चार मिलेंगे मैन वाले। ब्रेक में कंपनी ने सस्पेंडेड टाइप पेडल लगाए हुए हैं। Oil immerse multiplated disc brake मिलेंगे। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ बात करें, चूंकि ये ट्रैक्टर फोर व्हील है तो यहाँ पर टू व्हील फोर व्हील का लीवर मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में फोर व्हील और टू व्हील दोनों का मजा ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में फॉरवर्ड और रिवर्स गियर दिया हुआ है। मतलब ये जो ट्रैक्टर है साइड शिफ्ट गियर बॉक्स के साथ में सुपर सटल गियर लेके आता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में किसी भी गियर में आगे और किसी भी गियर में पीछे जा सकते हैं। साथ ही पीडीयू के अंदर बात करें तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में जीपीटीयू और एलपीटीयू जैसे ऑप्शंस दिए हुए हैं। ब्रेकिंग लीवर यहाँ पर मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का सेपरेट लीवर यहाँ पर कंपनी ने इस ट्रैक्टर में दिया हुआ है। इस ट्रैक्टर में total 12 forward 12 reverse fully side shift Synchromax gear box के साथ में सुपर सटल गियर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एनालॉग टाइप कंपनी ने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर किया हुआ है, जिसके अंदर fuel efficiency, tractor temperature, RPM की इंफॉर्मेशन, बैटरी सर्विस रिमाइंडर, और भी जैसे ट्रैक्टर के टोटल ड्रिवन घंटे जैसी इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। आइए हम आपको इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके टर्निंग रेडिएशन और साउंड नॉइसेशन चेक कराते हैं। सबसे पहले तो आप टर्निंग रेडिएशन देख लीजिए, क्योंकि टायर जो है कंपनी ने सबसे बड़े लगाए हैं नौ पचास बाय चौबीस के। आरपीएम कंपनी बाईस सौ क्लेम करती है, है ना। बहुत ही शानदार शेर की दहाड़ वाला साउंड है। इंजन कट ऑफ लीवर यहाँ मिलेगा। क्लच को लेके बात नहीं की किसान भाइयों, तो क्लच में भी जो है आपको सस्पेंडेड टाइप पेडल मिलेगा, है ना। ट्रांसमिशन चलाने के लिए सेपरेट क्लच मिलेगा, साथ ही साथ पीडीयू का जो क्लच है कंपनी ने यहाँ पर डाल के दिया हुआ है, मतलब पीडीयू का भी जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेपरेट क्लच देखने के लिए मिलेगा, है ना। चलिए दोस्तों ले चलते हैं हम नीचे की तरफ। सीट जो है मल्टी एडजस्टेबल श्रेणी की देखने के लिए मिल जाती है और कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में हर एक चीज़ की प्रॉपर तरीके से बैजिंग, फिटिंग एंड फिनिश करा के दी हुई है। दोस्तों कैसा लगा आपको करतार की तरफ से आने वाला Kartar 5936 four wheel drive Globetrac 60 horse power का ये ट्रैक्टर? कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आप किस ट्रैक्टर का वीडियो देखना चाहते हैं जरूर कमेंट करें। जय जवान जय किसान।